हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप? आई होप आप अच्छे होंगे। मेरे बच्चे, क्लास नाइन्थ का सिलेबस में आपको यहाँ पढ़ा रहा हूँ, सब्जेक्ट मैथमेटिक्स। तो अभी हम आपकी एनसीईआरटी से चैप्टर नंबर नाइन्थ कर रहे हैं, दैट इज सर्कल। तो आज के लेक्चर में जो सर्कल चैप्टर की लास्ट एक्सरसाइज है, एक्सरसाइज 9.3, ये लास्ट एक्सरसाइज है, टोटल थ्री ही एक्सरसाइज है। तो आज के लेक्चर में एक्सरसाइज 9.3 की जो फोर एग्जाम्पल्स हैं, उन फोर एग्जाम्पल्स को हम कंप्लीट करेंगे। टोटल फोर एग्जाम्पल्स हैं इस एक्सरसाइज की और पूरे चैप्टर में टोटल फाइव एग्जाम्पल्स है। एक एग्जाम्पल 9.2 में है, that is very important example, वो ऑलरेडी मैंने आपको पढ़ा दी है। एंड 9.3 की फोर एग्जाम्पल्स ये आज हम कंप्लीट करेंगे और उसके बाद आपकी एक्सरसाइज स्टार्ट हो जाएगी। तो मेरे बच्चे, सिलेबस वगैरह सर्कल का क्या है, कितना इसका वेटेज रह सकता है आपके फाइनल एग्जाम में, सब कुछ मैं यहाँ पे डिस्कस कर चुका हूँ। इलेवन थ्योरम्स टोटल कितनी है, इलेवन थ्योरम्स को आपको अंडरस्टैंड करना है सर्कल को कंप्लीट करने के लिए, उसको अच्छे से समझने के लिए। और इलेवन में से सिर्फ दो ही थ्योरम्स का प्रूफ आपके सिलेबस में, तो ये सब मैं आपको पढ़ा चुका हूँ। तो अभी हम लास्ट एक्सरसाइज पे पहुँचे हुए हैं, ठीक है। Everything almost we have done. 9.7 जो थ्योरम है that is very important, last lecture इसी पे था। और 99% आप किसी भी स्कूल में हैं, चाहे कोई स्टेट बोर्ड स्कूल हो या सीबीएसई स्कूल है, 9.7 थ्योरम 99% एग्जाम में पूछी जाती है, इसको अच्छे से कर लेना। लास्ट ये था आपका क्वाड्रिलेटर के बारे में, साइकिल वगैरह। तो आज हमारी एग्जाम्पल स्टार्ट हो जाएँगी। बच्चे, एग्जाम्पल स्टार्ट करने से पहले मैं चाहता हूं कि जो लास्ट लेक्चर था ना, थोड़ा सा उसको मैं रिवाइज करवा दूं, क्योंकि लास्ट लेक्चर में जो थ्योरम्स डिस्कस की, की गई हैं उन्हीं के कॉन्सेप्ट यहाँ पे यूज होंगे एग्जाम्पल्स करते वक्त। सबसे पहले जल्दी से बता देता हूं, जैसे मेरे पास एक आर्क है ए बी, तो इससे मैं कॉर्ड भी बना सकता हूं। तो यहाँ दो सेगमेंट्स बन गई, एक ये माइनर सेगमेंट और ये मेजर सेगमेंट। एक ही तरफ आप बहुत सारे एंगल्स बना दो सरकमफ्रेंस के ऊपर, सर्कल के सरकमफ्रेंस के ऊपर, लाइक एक एंगल ये बना दिया, एक एंगल ये बना दिया, तो मैंने दो एंगल बना दिए। इनको ऐसे बोलेंगे angles in the same segment, कि जो आर्क ए बी या फिर कॉर्ड ए बी ने जो दो एंगल बनाए, सेम सेगमेंट में एंगल्स बनाए, तो ये दोनों एंगल्स बच्चे इक्वल होते हैं। तो लास्ट लेक्चर में हमने ये डिस्कस किया था। एक तो ये कॉन्सेप्ट इसमें लगेगा। नेक्स्ट इसमें एंगल सम प्रॉपर्टी भी लग सकता है। Sum of three angles of a triangle is 180 degree, वो तो पता ही है। उसके बाद साइक्लिक क्वाड्रिलेटर का जो कॉन्सेप्ट था कि अगर कोई क्वाड्रिलेटर और वो साइक्लिक है तो उसके अपोजिट एंगल का सम कितना होता है, 180 डिग्री होता है। यहाँ पे थ्योरम में आपको दिख भी रहा है, ठीक। उसके बाद एक मोस्ट इंपॉर्टेंट, शायद सर्कल में, अ, यहाँ आपको चैप्टर में नहीं मिलेगा concept, but that is very important, और यहाँ एग्जाम्पल में वो हम अप्लाई करेंगे। क्या, जब आप सर्कल में उसका डायमीटर बनाते हो, ठीक है, डायमीटर भी एक कॉर्ड ही है, लॉन्गेस्ट कॉर्ड। तो जब सर्कल में आपने डायमीटर बनाया तो हम बोलते हैं ये सेमी सर्कल्स बन गई दो, क्या बन गई, सेमी सर्कल। तो जब डायमीटर कोई एंगल बनाता है किसी भी सेमी सर्कल में तो वो एंगल 90 डिग्री का होता है। तो रीजन में हम डालते हैं angle in the semi circle, angle in the semi circle. तो angle in the semi circle is 90 degree, वो राइट एंगल का एंगल होता है, ये आपको पता होना चाहिए। अगर नहीं है तो अभी मैंने बता दिया, ये भी यहाँ पे अप्लाई होगा। जैसे मैंने ये, अ, एक एंगल यहाँ बना दिया पी, तो ये डायमीटर ने बनाया, डायमीटर के एंड पॉइंट से ये निकला है, सरकमफ्रेंस तक गई दो रेज, तो यहाँ पर एक एंगल क्रिएट हो गया, तो एंगल आपका 90 डिग्री होगा। ऐसे यहाँ पर भी देखो एंगल बन रहा है पी और क्यू, ये 90 के नहीं है क्योंकि इसको ए बी कॉर्ड ने बनाया, इन दोनों एंगल्स को ए बी कॉर्ड ने बनाया, लेकिन ये सेमी सर्कल में नहीं बने क्योंकि ये कॉर्ड डायमीटर नहीं है। अगर ये कॉर्ड डायमीटर बन जाए तो भाई ये एंगल आपका 90 डिग्री का होता है, या फिर दो बनाओ तीन बनाओ, वो सभी 90 डिग्री के ही होंगे। फिर से बना के दिखा देता हूँ, ये मैंने एक डायमीटर बना दिया ए बी, इसने एक एंगल ये बना दिया, एक एंगल ये बना दिया, एक एंगल ये बना दिया, तो इस डायमीटर ने तीन एंगल्स यहाँ पर बनाए पी क्यू एंड आर। ये तीनों एंगल आपके 90 90 डिग्री के होंगे। इक्वल होंगे क्यों? क्योंकि इन द सेम सेगमेंट है। और 90 के क्यों है? क्योंकि वो डायमीटर बना रहा है, सेमी सर्कल में वो एंगल बन रहा है। Is it clear? तो ये आपके, अ, थ्री फोर कॉन्सेप्ट हैं, इन्हीं पे बेस्ड हमारी एक्सरसाइज है, प्लस इसकी एग्जाम्पल्स हैं, राइट। तो चलो अभी हम एग्जाम्पल डिस्कस करते हैं। Example number 2, read the statement carefully. देखो, अ, डायग्राम आपको यहाँ पे गिवन है, उसने लिखा हुआ है इन फिगर 9.19, लेकिन हम डायग्राम यहाँ कोशिश करेंगे खुद ही बनाने की, फिर देखते हैं कैसे मैनेज करेंगे। कह रहा है A B is a diameter of the circle and C D is a chord equal to the radius of the circle. तो भाई आपको एक सर्कल बनाना और उसका ए बी डायमीटर बनाना, बनाते हैं मेरे बच्चे। ये आपकी सर्कल आ गई, ये इसका सेंटर, तो इसका डायमीटर बना दो, this is diameter A B. Is it clear? Statement पढ़ते जाओ, फिगर बनाते जाओ, अपने आप बनी जाती है। लेकिन इन क्वेश्चंस की फिगर आपको एग्जाम में गिवन होगी अगर ये क्वेश्चन आते हैं आपको, ठीक है। डायमीटर बना दिया, C D is a chord of equal to the radius. अब एक कॉर्ड बनानी है जिसकी लेंथ रेडियस के इक्वल होगी, यानी जो डायमीटर आपने बनाया ए बी, इसका हाफ ऑफ कोर्स रेडियस होता है, उतनी लेंथ की कॉर्ड बनानी, जैसे ओ बी या फिर ओ ए, इतने लेंथ की एक कॉर्ड बनानी रेडियस के इक्वल। तो भाई हम इसको यहाँ बना लेते हैं, बुक में भी आप देखेंगे ऐसे ही कुछ बना हुआ। तो सी डी इज कॉर्ड जिसकी लेंथ रेडियस के इक्वल है, that is very important, radius के इक्वल है, वहाँ से कॉन्सेप्ट कुछ बनेगा। फिर इसके बाद कह रहा है A C and B D when extended intersect at point E.
एक्सटेंड करना है ए सी को, यानी ए से सी को ज्वाइन करना है, ए से सी को ज्वाइन करना है और इसको एक्सटेंड कर देना है। ये आगे इधर अभी मैं फिगर बनाना आपको सिखा रहा हूँ, ऐसे एक्सटेंड करना है और बी से डी को ज्वाइन करना है और इसको भी एक्सटेंड करना है और ये दोनों कहीं ई पॉइंट पर मिल रहे हैं और जो ई पॉइंट पे एंगल क्रिएट हो रहा है यहां पर, ये वाला एंगल, इसको 60 डिग्री का बताना है, A E B angle 60 degree का। Is it clear? I hope आपको क्वेश्चन समझ में आ गया कैसे फिगर बनेगा अगर गिवन ना हो तो। अगर गिवन है फिर तो बहुत अच्छी बात है, जल्दी से आप बना लेंगे, बस कंपास आपके पास होनी चाहिए। अब इस फिगर को मैं फिर से बनाता हूँ। कल आ गई बेटा, और डायमीटर आपको लेना है एक, let it is A B, centre से पास कर रहा है, एक कॉर्ड बनानी है, let this is chord C D. A C और बी डी को एक्सटेंड करना है, ए सी को एक्सटेंड करो, बी डी को एक्सटेंड करो और दोनों को ई पॉइंट पे मिला दो। तो ये वाला एंगल हमको फाइंड करना और वो 60 आना चाहिए। इसमें छोटी सी आपको कंस्ट्रक्शन करनी है। Given you can write from the question, to find you can write. Construction में आपको क्या करना है, अ, एक तो सी को ज्वाइन कर दो सेंटर से, डी को ज्वाइन कर दो सेंटर से और सी को ज्वाइन कर दो आप बी से। तो ये कंस्ट्रक्शन है, join O C, O D and C B. ठीक, ये हो गए दो रेडियस बनाने और एक सी को बी से ज्वाइन कर दिया। इस फिगर में भी कर लेते हैं। ये बच्चे आगे कंस्ट्रक्शन, ये आगे कंस्ट्रक्शन और यहां से सी पे बी जाना, ये आगे कंस्ट्रक्शन। अब मैं यहां पर आपको एक इसका मेन पॉइंट बता दूं कि ये जो ई सी बी, ये जिसको अभी मैंने हाईलाइट किया है, ये जो ट्राइंगल है ना, इसमें हमने एंगल सम प्रॉपर्टी लगानी है जिससे ये एंगल 60 डिग्री का प्रूव हो जाएगा। अब एंगल सम प्रॉपर्टी लगानी है, उसके लिए ये एंगल भी पता होना चाहिए और ये वाला एंगल भी कंप्लीट पता होना चाहिए। अगर ये दोनों एंगल्स आपको पता चल जाते हैं तो ये वाला एंगल आप बड़े मजे से निकाल लेंगे। कुछ गिवन इंफॉर्मेशन भी है हमारे पास। इक्वल जो कॉर्ड सी डी है इक्वल टू रेडियस है, ये है इसमें मेन पॉइंट। देखो बच्चे, हमारी जो कॉर्ड सी डी है ये, ये किसके इक्वल है, रेडियस के इक्वल है। तो मतलब ये ओ डी और ओ सी के इक्वल हुई। तो यहाँ पर जो ट्राइंगल बन रही है ओ सी डी, ये एक इक्विलेटरल ट्राइंगल हुई। कौन सी? इक्विलेटरल ट्राइंगल, जिसमें हर एक एंगल 60 डिग्री का होता है। तो एंगल जो ओ है ये भी 60 डिग्री का हो गया, इसमें ये वाला कंप्लीट एंगल ये भी 60 का और ये भी 60 का, यानी बहुत सारी इंफॉर्मेशन हमें यहाँ पे मिल रही है। तो सोल्यूशन मैं स्टार्ट करता हूँ, तो यहीं से हम स्टार्ट करेंगे। Here C D is equal to C O is equal to O D. It is given information, therefore triangle C O D is an equilateral triangle. क्योंकि इक्विलेटरल ट्राइंगल है तो हर एक एंगल इसका नाइन सिक्सटी डिग्री का होगा। तो मैं यहाँ पे लिख सकता हूँ angle O C D is equal to angle C O D is equal to angle C D O. हमें क्या, हमें कौन सा चाहिए वो हम देख लेंगे, बट ये सभी एंगल हमारे 60 डिग्री के। क्लियर है? एक चीज ये हो गई। दूसरी, यहाँ पे डायमीटर भी बना हुआ है ए बी, ये भी तो कुछ कर रहा होगा। जो भी गिवन इंफॉर्मेशन होती है सोल्यूशन वहीं से बन रहा है। अब ये डायमीटर है, इसका भी कुछ मतलब होगा। अब ये डायमीटर ने भी एक एंगल बनाया हुआ है। डायमीटर अभी मैं समझा रहा था, एंगल जब बनाता है तो वो सेमी सर्कल में ही बनाएगा, तो सेमी सर्कल में एंगल जो बनेगा वो 90 डिग्री का बनेगा, डायमीटर वो बना रहा है। अब देखो डायमीटर के एंड पॉइंट से कौन सी रे निकल रही है, ये वाली रे निकल रही है और एक ये वाली रे निकल रही है, ये। तो ये वाला जो कंप्लीट एंगल है ये 90 डिग्री का है, तो ये भी आप लिख लें information. Here angle A C B, A C B is equal to 90 degree. Reason क्या ले लेंगे, angle in the semi circle, angle in the semi circle, बस इतना ही लिखना है, angle in the semi circle sufficient. देखो भाई ये 90 डिग्री का हो गया, ये कंप्लीट 60 डिग्री का हो गया, ये भी 60 डिग्री का। अब क्या मैं यहाँ पे ई, सी और बी एंगल को फाइंड कर सकता हूँ इस गिवन इंफॉर्मेशन से? देखो इसमें ये कंप्लीट एंगल मैं फाइंड करने की बात कर रहा हूँ, तो क्या मैं ये फाइंड कर सकता हूँ? बिल्कुल कर सकता हूँ मेरे बच्चे। ये वाला एंगल जो अभी अभी हमने 90 लिखा और जो मेरे को फाइंड करना है सी पॉइंट पे, ये दोनों लीनियर पेयर एंगल्स हैं। तो here, here, uh, angles E C B, समझना ये वाला बड़ा वाला एंगल जो मेन हमारी ट्राइंगल है ना, जिसमें ई, ई एंगल है, उसका ये सी एंगल पूरा ई सी बी प्लस इसके साथ जो लीनियर पेयर ले रहा है B C A, B C A, इनका सम कितना 180। रीजन डालेंगे आप लीनियर पेयर एंगल्स, ठीक है। अब देखो ई सी बी तो हमको पता ही नहीं, ये हमको पता ही नहीं, लेकिन बी सी ए देखो अभी अभी ये लिखा, ये ए सी बी जब बी सी ए की बात है तो ये 90 डिग्री का है, तो इसका मतलब ये जो राइट ट्राइंगल है ई सी बी एक राइट ट्राइंगल है, क्योंकि इसका एक एंगल हम यहाँ पे 90 फाइंड कर चुके हैं। देखो 180 में से 90 जाएगा तो 90 डिग्री आ जाएगा, क्लियर है। अब ये बी एंगल हम कैसे फाइंड करें जिससे ई भी निकल जाएगा? तो मेरे बच्चे अभी मैं जो डिस्कस कर रहा था theorem 9.7, that is very important theorem, उसी का कॉन्सेप्ट यहाँ पे यूज हो रहा है।
देखो बच्चे, अ, ये जो कॉर्ड है C D, C D chord को ध्यान से देखो। जो सी डी कॉर्ड है, मैं इसको अलग से डायग्राम बनाता हूँ। ये जो सी डी कॉर्ड है ये सेंटर में भी एंगल बना रही है सी ओ डी, जो कि 60 डिग्री का है, ऑलरेडी लिखा हुआ है ये। और यही C D remaining part of the circle, यानी यही सी डी बी पॉइंट पे भी एंगल बना रही है। ये देखो, अब बताओ रिमेनिंग पार्ट में जो एंगल बनता है और जो सेंटर में एंगल बनता है बाय द सेम कॉर्ड, क्या रिलेशन होता है उनके बीच में? तो 9.7 थ्योरम ही यहां पर अप्लाई हो रही है। Angle in the centre is double the angle at the remaining part of the circle. तो अब आप यहां पे डायरेक्ट लिख सकते हो कि जो एंगल बी है, यानी जिसका नाम है पूरा C B D, is half of the angle जो सेंटर में बन रहा है, और सेंटर में कौन है? सी ओ डी। इसका रीजन क्या डालना है? थ्योरम 9.7 का स्टेटमेंट। अभी मैं लिख नहीं रहा हूं, बट आपको ये स्टेटमेंट एज ए रीजन देना होता है। ऐसा मत लिखना एग्जाम में थ्योरम 9.7, आपको लिखना है the angle subtended by an arc at the centre is double the angle subtended by it at the remaining part of the circle. Clear है? ये रीजन पूरा आपको डालना है। अब सीओडी क्योंकि हमको पता है, सीओडी क्योंकि हमको पता है 60 डिग्री का, तो ये वाला एंगल कितने डिग्री का आ गया? 30 डिग्री का। इसको हाफ से डिवाइड कर लिया, दैट्स ऑल। जितना आपको यहां पर स्क्रीन पे अभी सोल्यूशन दिख रहा है इतना ही सोल्यूशन आपने एग्जाम में लिखना है। अब लास्ट स्टेप इसका बचा हुआ है, ई एंगल पे आना है एंगल सम प्रॉपर्टी से। तो in triangle ECB, in triangle ECB, angle ECB plus angle BCE plus angle, sorry BCE नहीं, ECB BEC, BEC C B भी ले लिया, ई बी भी ले लिया, बी पे लेते हैं, तो एंगल ईबीसी, इनका sum 180 degree, angle sum property that you can write. ECB कितने डिग्री का है? ईसीबी सर अभी अभी आपने बताया 90 डिग्री का, तो this is 90 degree. Angle BEC कितने डिग्री का है? सर इसको तो फाइंड करना है। ईबीसी कितने डिग्री का है? सर अभी फाइंड किया 30 डिग्री का, that's all. Angle BEC plus 120, 180, तो angle BEC is equal to 180 में से 120 माइनस कर दो इज 60 डिग्री। देखो मेरे लेक्चर्स लेंथी होते हैं, बट मैं क्वेश्चन को इस तरह से आपको समझा देता हूँ। अगर आप पूरा वीडियो देखते हैं, पूरा क्वेश्चन को समझते हैं, आपको क्वेश्चन याद हो जाता है, याद हो जाता है आपको क्वेश्चन। बस आपकी ज़रूरत है कि एक दो बार आपको इसको प्रैक्टिस कर लेना अपनी नोटबुक पे, ठीक है। तो ये हो गया हमारा क्वेश्चन नंबर 2, यानी एग्जाम्पल नंबर 2। अब बढ़ते हैं आगे।
एग्जाम्पल नंबर थ्री, इसका भी फिगर गिवन है आपको क्वेश्चन गिव, बुक में, हम यहाँ खुद बनाएँगे। In figure 9.2 ABCD is a cyclic quadrilateral in which AC and BD are its diagonals. देखो साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल की बात हो रही है तो अपोजिट एंगल का सम कितना होता है 180। पहले तो माइंड में ये आता है, दूसरी चीज ये भी आती है साइक्लिक है तो इसके सभी वर्टिसेस सर्कल के ऊपर होंगे, तो ऐसा कोई क्वाड्रिलेटरल बना दो आप। ये आ गया A B C D, A B C D, this is cyclic quadrilateral मैंने बना दिया। A C and B D are its diagonals. लो भाई ए सी और बी डी, ये इसके दो डायगोनल्स भी बना दिए। एंगल डी बी सी 55 डिग्री, ढूंढो भाई कहाँ angle D B C, D B C ये angle, it is 55 degree. And angle B A C, B A C ये वाला angle, it is 45 degree. Find angle B C D, कहाँ है भाई B C D, B C D ये कंप्लीट एंगल। यहां पर एक तो angles in the same segment वो वाला प्रॉपर्टी एक लगेगा, और एक अपोजिट एंगल का सम 180 डिग्री होता है साइक्लिक के लिए। दो कॉन्सेप्ट से क्वेश्चन निकल जाएगा। गिवन वगैरह आप लिख लेंगे। तो हम यहाँ पे सोल्यूशन स्टार्ट करते हैं। मेरे बच्चे 45 या, अ, 55 जो हमें दिया हुआ है इसका कुछ मतलब तो होगा ना। देखो, अ, यहाँ पर ऐसा करते हैं, ये 45 की पहले बात कर लेते हैं। 45 डिग्री हमें क्या इंफॉर्मेशन दे रहा है और क्या कौन सा एंगल दे सकता है। 45 बना कौन रहा है, ये सीबी कॉर्ड बना रही है, यानी सीबी आर्क बना रही है। तो ये सीबी आर्क जहां सीबी कॉर्ड कोई और एंगल बना रही है सर्कल के अंदर। देखो सी से निकला ए पे गए, बी से निकला ए पे गए, ऐसा कुछ और हो रहा है। सी और बी से निकल के कहाँ जा रहे हो, देखो इधर जा रहे हैं डी पे, तो ये एंगल भी 45 डिग्री का होगा। तो यहीं से हम शुरुआत करेंगे। एंगल सी ए बी जो कि 45 डिग्री का है, और ये किसके इक्वल है, सी डी बी के इक्वल है, सी डी बी के इक्वल है। Reason, angles in the same segment, angles in the same segment. Clear हो गया। तो भाई ये 45 आ गया, ये 55 डिग्री का है, अब क्या बचा, ये पूरा एंगल। तो उसको दो तरीके से किया जा सकता है। साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल के अपोजिट एंगल का सम 180 होता है, वो कॉन्सेप्ट से भी बना दूंगा, प्लस यहां पर ये ट्राइंगल ही है डी सी बी, इसके तीन एंगल का सम 180 डिग्री, तो दो तो पता ही चल चुके हैं, तो तीसरा आ गया। I hope angle sum property triangle का आपको ज़्यादा इजी लग रहा है। अगर आपको साइक्लिक के लिए जाना है तो साइक्लिक पे भी बात बन जाएगी, यहाँ पर मुझे बस एक एंगल और फाइंड करना पड़ेगा, तो इट इज़ बेटर मैं ट्राइंगल के लिए चला जाता हूँ। बुक में जो ना साइक्लिक की हेल्प से किया हुआ है, that you can see from the book. तो अभी हम बहुत ईजी यहाँ समझ गए हैं कि ट्राइंगल से भी बात बन रही है। तो I am writing here In triangle DCB by angle sum property, by angle sum property, एक एंगल 45 डिग्री का, इसमें एक एंगल 55 डिग्री का और एक एंगल वो जिसको फाइंड करना है, इसका नाम क्या है, डीसीबी या फिर बीसीडी, एक ही बात है, इज इक्वल टू 180 डिग्री। ये दोनों एंगल्स का सम हो गया बटे 100 degree plus DCB is equal to 180 degree. तो देयरफॉर जो हमको एंगल फाइंड करना है, डीसीबी लिखो या बीसीडी लिखो, वो कितने डिग्री का आ गया सर, 180 में से 100 को माइनस कर दो सर, 80 डिग्री, दैट्स ऑल। इतना इजी क्वेश्चन है। साइक्लिक वाला भी कॉन्सेप्ट हमने लगाया नहीं, ट्राइंगल से बात बन गई। चलिए next example number 4, you can read this example. ये तो बहुत इजी क्वेश्चन है। Two circles intersect at two points A and B, AD AC are diameters to the two circles, prove that B lies on the line segment DC। इसका भी हमें डायग्राम गिवन है, लेकिन नहीं गिवन हो तो फिर हम बना सकते हैं। दो सर्कल लो, ले लो, कोई भी कंपास आपके पास होगा, दो सर्कल इक्वल रेडियस या फिर डिफरेंट रेडियस ले सकते हैं। ये इसका सेंटर आ गया, ये इसका सेंटर आ गया, इसका सेंटर ओ रख लेते हैं, इसका ओ डैश रख लेते हैं। उसके बाद क्या रहा है, ये दोनों इंटरसेक्ट हो रही हैं ए और बी पॉइंट पे, तो भाई ये ए पॉइंट रख लिया, ये बी पॉइंट रख लिया। A D and C D, uh, sorry, A D and A C are diameters of the two circles. A D, तो इसका डायमीटर रख लेते हैं, ये ए डी, ये आ गया, सेंटर से पास करवाना भाई, डायमीटर है, ये आ गया ए डी। दूसरा हो गया ए सी, इसका डायमीटर ये रख लेते हैं ए सी, ये भी सेंटर से पास करेगा। These are the two diameters, ठीक है, डायग्राम बन गया। Prove that B lies on the line segment DC, तो भाई डी सी को भी ज्वाइन करना पड़ेगा। तो भाई अगर ऐसा हो रहा है कि वो डायमीटर्स हैं तो डी और सी को जब ज्वाइन करोगे ना तो रास्ते में जो बी आएगा, तो क्वेश्चन है कि जो बी है वो डी सी पे लाई कर रहा है, ये प्रूव करना। That is very interesting. छोटी सी कंस्ट्रक्शन करो, ए को बी से ज्वाइन कर दो। अब ए को बी से ज्वाइन किया, ये वाला एंगल और ये वाला एंगल, अगर इन दोनों का सम आप नाइन, अ, 180 प्रूव कर देते हैं, उसे ये हो जाएगा कि ये लीनियर पेयर है। अब क्योंकि लीनियर पेयर है तो डी बी सी एक लाइन प्रूव हो जाएगी, तो बी हमारा ऑफकोर्स फिर डी सी पे ही आएगा। दो स्टेप का क्वेश्चन है, लेकिन इनको 180 प्रूव कैसे करना है, फिर वो डायमीटर की बात कर रहा है तो डायमीटर ने ही सर्कल के ऊपर ये एंगल बनाया हुआ है जो कि राइट एंगल होगा, अभी अभी आपने देखा। तो given you can write, prove हम स्टार्ट करते हैं इसका। Here Angle A B D, A B D is equal to 90 degree. Number 1, इसका रीजन क्या डालना है, angle in the semi circle by subtended by diameter A D, ऐसा आप कंप्लीट भी लिख सकते हैं। And angle A B C is also equal to 180 degree. Reason इसका बच्चे सेम रखें आप। अब दोनों को ऐड कर दो एंगल को, ऐड 1 एंड 2। जब दोनों को ऐड करेंगे तो एंगल ए बी डी इसमें प्लस हो रहा है angle A B C, 90 plus 90 180 हो जाएगा। A B C, A B D and A B C दोनों का सम 180 और इनमें बी पॉइंट कॉमन है तो आप लिख सकते हैं therefore they form linear pair angles. Therefore जो हमारी पूरी साइड है, सेगमेंट है, डी बी सी, वो एक लाइन होगी। D B C is a line segment, hence B lies on D C. बस ये प्रूफ। एनसीईआरटी में भी ऐसा ही है, बिल्कुल सिंपल सा है, बस ऐसा ही आपको करना ही है। बहुत इजी एग्जाम्पल है, 2 नंबर में आ सकती है। Now the last example of this exercise और चैप्टर की भी ये लास्ट एग्जाम्पल है, बस 5 एग्जाम्पल हैं टोटल, अच्छे से कर लेना यार। And this example is very important. एक तो फर्स्ट एग्जाम्पल वो भी काफ़ी इंपॉर्टेंट और एग्जाम्पल 5 भी काफ़ी इंपॉर्टेंट। इसमें फिगर भी गिवन नहीं है, फिगर भी खुद बनाना है। और फिगर बनाते वक्त यहाँ पर बच्चे कई बार मिस्टेक अगर कर देंगे तो आपको समझ भी नहीं आएगा प्रूफ कैसे करना है। तो फिगर मैं जैसे बनाता हूँ ना, इसी तरह से टेक्निक लगाना, कोई टेंशन नहीं, आराम से फिगर बन जाएगा और समझ भी आ जाएगा करना कैसे है। कह रहा है prove that quadrilateral formed if possible, अगर बनता हो, by the internal angle bisector of any quadrilateral is cyclic. Sir क्या मतलब है स्टेटमेंट का, समझ में नहीं आ रहा, मैं फिगर बनाता हूँ फिर समझाता हूँ। पहले तो एक क्वाड्रिलेटर बनाओ। क्वाड्रिलेटर आप कोई भी बना दो, कुछ भी रेक्टेंगल या पैरेललोग्राम जैसा बनाने की जरूरत नहीं है, वैसे ही आप स्केल लेकर फ्री हैंड से क्वाड्रिलेटर बना दो। अब यहाँ पर इसके 4 एंगल्स हैं, इस क्वाड्रिलेटर के 4 एंगल्स हैं, इन 4 एंगल्स के एंगल बाइसेक्टर्स बनाने, ठीक है, अगर बनते हो, मतलब ऑफकोर्स कई बार हो सकता है ना बने और वो मतलब फर्दर कोई क्वाड्रिलेटर ना बना पा रहे हो, लेकिन ऐसा ही क्वाड्रिलेटर लेना है जिसके एंगल बाइसेक्टर फर्दर कोई क्वाड्रिलेटर बना दे। तो हम मान के चल रहे हैं क्वाड्रिलेटर, इसके जो एंगल बाइसेक्टर जब मीट करेंगे तो वो एक क्वाड्रिलेटर बना देंगे, ठीक है। तो अभी एक क्वाड्रिलेटर आ गया एबीसीडी। अब जो एंगल बाइसेक्टर बनाने हैं, वो कैसे बनाने हैं आपको देखो, कोई भी एक साइड को पकड़ो, जैसे डीसी ले लो, एडी ले लो, एबी ले लो, बीसी ले लो, कोई भी एक साइड पकड़ो, उसके जो कॉर्नर हैं दो पॉइंट्स डी एंड सी, मानो मैंने डीसी पकड़ा तो डीसी के जो एंड एंड पॉइंट्स हैं, इधर से आप दो रेस को निकालो ऐसे और इनको यहाँ पे मीट करवाओ, ऐसे बनाना है, <laughs> ठीक है। तो ये जो दो एंगल्स हैं ये आपस में इक्वल है, क्योंकि जो मैंने क्या बनाया, मैंने दो बाइसेक्टर बना दिए, एक एंगल डी का और एक एंगल सी का, और उनको यहाँ पे मिला दिया। क्लियर। इसी तरह से जो उसकी अपोजिट साइड होगी उसके बाइसेक्टर फिर बनाना, ऐसे मत करना पहले डी का फिर ए का, ऐसे अलग-अलग फिर मिलाने की कोशिश करोगे, इकट्ठे ही दो बना दो, ऐसे एक ट्राइंगल सा बन जाएगा, और उसके अपोजिट साइड का बनाना फिर ऐसे, ये देखो तो अंदर देखो आपको एक अच्छा सा क्वाड्रिलेटरल दिख रहा है। <laughs> इसको क्वाड्रिलेटरल को प्रूव करना ये साइक्लिक है, ठीक है। I hope figure कैसे बनाना आपको समझ में आ गया। तो ये वाला एंगल और ये वाला एंगल भी इक्वल है, और ये वाला एंगल और ये वाला एंगल भी इक्वल, बाइसेक्टर्स बनाए ना अपने एंगल के। चलिए अब इसका नाम रख लेते हैं कुछ, इस पॉइंट का नाम पी रख लेते हैं, इस पॉइंट का नाम क्यू रख लेते हैं, और इसका आर रख लेते हैं, इसका एस रख लेते हैं। गिवन बच्चे लिख लेना कि this DP CP are bisector of angle D and C respectively, फिर AQ BQ are bisectors of angle A and B respectively, ठीक है, and they meet with each other at P, R, Q and S. To prove, to prove में जो क्वाड्रिलेटरल बना है पी क्यू आर एस, ऐसे मत दे देना, नेमिंग का ध्यान रखना मैंने कैसे दी है, आप भी अपने अकॉर्डिंग देख सकते हैं। यहां लिखना है P R Q S, P Q R S कोई क्वाड्रिलेटरल नहीं है, देखो पी से क्यू वो तो डायगोनल है, तो पी क्यू आर एस कोई क्वाड्रिलेटरल नहीं है according to this figure. Quadrilateral अगर आप नाम रख रहे हैं इसका तो साइड्स पे ही चलना होता है। पी आर क्यू एस लिखा मैंने, टू प्रूव में क्या आएगा, P R Q S is cyclic quadrilateral. Clear है? तो ये आपको यहां पे प्रूव करना है। अब साइक्लिक की बात हो रही है तो बच्चे के माइंड में आता है यार सर सर्कल तो बनी नहीं। मेरे बच्चे साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल का ये मतलब होता है कि उसके जो वर्टिसेस है वो सर्कल पे आ जाएंगे, तो ऐसा जरूरी नहीं कि हमें सर्कल ही बनाना होता है, हमें उसके अपोजिट एंगल का सम 180 करना है। अगर कल को सर्कल बनाना पड़ेगा तो ऑफकोर्स उसके जो वर्टिसेस है हमें सर्कल पे ही रखेंगे, लेकिन सर्कल बनाने की जरूरत नहीं होती है। हमें सिर्फ अगर प्रूव करना है कि वो साइक्लिक है तो उसके अपोजिट एंगल का सम 180 कर दो, सर्कल बनाने की जरूरत नहीं है। यहां पर एंगल क्यू और एंगल पी, इनका सम है 180, या फिर इसका और इसका सम 180 बता दूंगा, किसी एक पेयर का बताना है दूसरे का ऑटोमेटिकली हो जाता है। अब देखें यहां पर प्रूफ, वेरी सिंपल।
मेरे प्यारे बच्चे, यहाँ पे मैं अगर इस एंगल की बात करूँ और इस एंगल की बात करूँ, angle D S A, angle Q S P, ये वर्टिकली अपोजिट एंगल्स हैं और ये आपस में इक्वल है। देखो एस से होते हुए अंदर इन, इनसाइड जाना है, इस क्वाड्रिलेटरल के अंदर जाना है, क्योंकि अंदर वाले एंगल का ही सम 180 दिखाना है, तो बाहर वाले की थोड़ी हेल्प लेंगे। यहाँ पर मैं सबसे पहले लिखने वाला हूँ कि सर यहाँ पे एक ट्राइंगल है डी एस ए, कोई भी एक ट्राइंगल ले लो, ये ट्राइंगल ले लो, ये ट्राइंगल ले लो, ठीक है, और भी ट्राइंगल आप यहाँ पे बना सकते हैं। तो फिलहाल मैं ट्राइंगल ले रहा हूँ D S A. In triangle D S A इसके तीन एंगल का सम 180, इसका नाम 1 रख रहा हूँ, इसका नाम 2 रख रहा हूँ और इसको नाम कंप्लीट देंगे। एंगल 1, एंगल 2 और एस पॉइंट पे जो बना है इस तरफ एंगल डी एस ए, इन तीनों का सम 180। Why? Angle sum property, angle sum property, ठीक है, क्लियर। अब जो 1 और 2 है इनको ध्यान से देखो, 1 और 2, 1 और 2, जो 1 है बच्चे ये डी का हाफ है, डी का हाफ, क्योंकि एंगल बाइसेक्टर था ना ये डीपी, तो एंगल 1 डी का हाफ है, तो एंगल 1 की जगह आपको लिखना है sir angle 1 is half of D, of course you can write. और एंगल जो 2 है ये एंगल ए का हाफ है, तो एंगल 2 की जगह लिखना है half of angle A, angle 2 हटा देना है, it is half of angle A. Basically जो बाहर वाला कंप्लीट क्वाड्रिलेटरल ना ए बी सी डी, उसके एंगल्स की भी मेरे को हेल्प लेनी है, तो इसलिए मैं ए डी और बी सी में आऊंगा। तो अभी मैं ए और डी में आ चुका हूं, और यहाँ पे जो एक एंगल और है उसका नाम है डी एस ए। अब इस डी एस ए को भी मैं नहीं लिखूंगा, डी एस ए की जगह इसका जो वर्टिकली अपोजिट एंगल है उसको लिखूंगा, और वो कौन है, Q S P, Q S P लिखने वाला हूं, क्यू एस पी, तीनों का सम 180। देखो मैंने क्या किया, 1 और 2 को भी रिप्लेस कर दिया और जो तीसरा डी एस ए एंगल था उसको भी रिप्लेस कर दिया, यानी एंगल सम प्रॉपर्टी लगानी है ट्राइंगल में और तीनों एंगल्स को रिप्लेस कर देना है जो जिनके इक्वल होते। यहां पर आप रीजन डाल सकते हैं, एक तो परपेंडिकुलर बाइसेक्टर का और क्यू एस पी क्यों लिखा, वर्टिकली अपोजिट एंगल, ये दोनों रीजन आप यहाँ पे पॉइंट बना के लिख सकते हैं, ठीक है। रीजन जरूर देना, that you can write. Now half इसका कॉमन ले लिया तो पीछे एंगल ए और एंगल डी बचा, angle Q S P is equal to 180, तो एंगल क्यू एस पी की मैं वैल्यू निकाल लेता हूँ, 180 minus half of angle A plus angle D, इसको रखो नंबर 1। सिमिलरली एक ट्राइंगल यहाँ पे और है बिल्कुल उसके अपोजिट बी आर सी, तो अब, अब लिखेंगे in triangle B R C, यहां भी एंगल सम प्रॉपर्टी लगाएंगे, बाय एंगल सम प्रॉपर्टी, इसमें भी तीन एंगल्स का सम हम लेंगे 180। एक एंगल हमारा आ गया ये 3 और एक एंगल आ गया 4 और एक एंगल are.
Angle 3 plus angle 4 plus angle B R C is equal to 180 degree. अब एंगल 3 किसका हाफ है, बस ये देखना आपको। सर एंगल 3 तो एंगल सी का हाफ है, तो एंगल 3 को आपने लिखना है हाफ ऑफ एंगल सी। और एंगल 4 किसका हाफ है, सर एंगल 4 बी का हाफ है, तो एंगल 4 की जगह आपने लिखना है हाफ ऑफ एंगल बी। और बी आर सी को भी रिप्लेस कर देना है उसके वर्टिकली अपोजिट एंगल्स, यानी अपना जो मेन क्वाड्रिलेटरल जिसको साइक्लिक प्रूव करना है उसके अंदर घुसका, घुसना आपको। तो एंगल आर ये बाहर वाला, अब एंगल आर अंदर वाला लेना है जिसका नाम है P R Q. P R Q is equal to 180। इसका रीजन जरूर लिखना, वर्टिकली अपोजिट एंगल है इसलिए को ले लिया और वो उसके एंगल बाइसेक्टर है इसलिए हाफ हाफ ले लिया। तो यहाँ पर भी वन बाई टू हमारा कॉमन, पीछे एंगल सी और एंगल बी बच रहा है और पी आर क्यू की वैल्यू मैं यहाँ पे बनाने वाला हूँ। तो I can write therefore angle P R Q is equal to 180 में से माइनस करेंगे हाफ एंगल सी और B, B and C I can write, it is number 2। अब इन दोनों को ऐड कर दो, 1 और 2 को ऐड कर दो। 1 में किसका वैल्यू बनाया था, क्यू एस पी का, क्यू एस पी, और 2 में बनाया P R Q. Left side को ऐड कर दिया, रा-, राइट साइड क्या थी, 180 हाफ एंगल ए डी था और इधर है 180 हाफ एंगल बी और C. Q S P P R Q 180 180 sir 360। देखो minus one by two minus one by two दोनों के साथ लगा है, कॉमन आ गया, पीछे क्या बच रहा है, angle A angle D angle B angle C. A D B C ये क्या है भाई, ये मेन जो बाहर वाला quadrilateral A B C D उसके 4 एंगल्स हैं और 4 एंगल्स का सम कितना होता है 360 डिग्री। क्वाड्रिलेटरल के 4 एंगल्स का सम 360 डिग्री, तो इन चारों का सम 360 ले लेंगे। Q S P P R Q 360 half 360, तो भाई 360 इसको किया कैंसिल 180, तो बचा ना 180। Angle Q S P plus angle P R Q, P R Q कितना सम आ गया 180। तो जो हमारा क्वाड्रिलेटरल है जिसको साइक्लिक प्रूव करना है उसके opposite angle, angle Q S P और एंगल पी आर क्यू या क्यू आर पी, इनका सम मैं 180 दिखा चुका हूँ, यानी एक पेयर का सम मैं 180 दिखा चुका हूं और जो दूसरा पेयर है उसका भी सम 180 ही होगा, क्योंकि 4 एंगल्स का सम 360 होता है। दो का सम अगर 180 दिख रहा है तो जो दो बच गई उसका सम भी क्या होगा 180। तो लेकिन प्रूव करके बता देंगे। नाउ इसको दे दो नंबर 3। अब जो हमारा क्वाड्रिलेटरल है मेन इन क्वाड्रिलेटरल जो अंदर छोटा सा बना हुआ है that is P R Q S, P R Q S, इसमें दो एंगल तो आ गए Q S P, P R Q, plus दो एंगल और, दो एंगल और पी और Q, angle P angle Q, इनका सम 360। इन दोनों का सम 180 बता चुके हैं, 180। तो P और Q जो इसके दो एंगल बचे इसका सम भी 180 अब हो जाएगा। इस 180 को उधर ट्रांसफर करो, 360 में से माइनस करो, इस 180, नंबर फोर्थ। अब थर्ड और फोर्थ आपको क्या बता रहा है कि जो क्वाड्रिलेटरल है उसके अपोजिट एंगल का सम 180 हो चुका है। Therefore from third and fourth we can say sum of opposite angles of the quadrilateral PRSQ है ना, PRQS, PRQS है। तो sum of opposite angles of the quadrilateral P R Q, PRQS is 180 degree. तो therefore PRQS is cyclic quadrilateral, hence proved. तो मेरे बच्चे ये थी आपकी एक्सरसाइज 9.3 की 4 एग्जाम्पल्स। अच्छे से नोट्स बना लेना, एक दो बार इसको प्रैक्टिस करना, याद ही हो जाएंगे आपको। तो नेक्स्ट लेक्चर हमारा एक्सरसाइज 9.3 पे रहेगा। तो अभी के लिए इतना बच्चे, thank you, bye bye and take care.